Hello everyone, welcome back to Englishlearningcenter where you learn English in easy way. आज के वीडियो में जो डेली यूज़ सेंटेंसेस मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो है health problems से रिलेटेड, मतलब स्वास्थ्य समस्याओं से संबंधित englishsentences हैं जिनकी आज हम प्रैक्टिस करने वाले हैं। सभी सेंटेंसेस बहुत ही यूज़फुल हैं, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखें और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर करें। फर्स्ट सेंटेंस है, आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है। आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है। I am not feeling well today. I am not feeling well today. मुझे बुखार जैसा लग रहा है। मुझे बुखार जैसा लग रहा है। I am feeling feverish. I am feeling feverish. मेरे सिर में दर्द भी है। मेरे सिर में दर्द भी है। I have a headache too. I have a headache too या फिर I have got a headache also. I have got a headache also. मेरे सिर में बहुत ज़्यादा दर्द है, मतलब बहुत ज़्यादा तेज़ दर्द है, तो इसके लिए बोलेंगे I have a really bad headache. I have a really bad headache या I have a terrible headache. I have a terrible headache. Next है, मेरा सिर दर्द से फटा जा रहा है, मतलब इतनी तेज़ दर्द है कि फटा जा रहा है। My head is splitting. My head is splitting या I have a splitting headache. I have a splitting headache. Split का मतलब होता है फटा जाना। मुझे चक्कर आ रहे हैं। मुझे चक्कर आ रहे हैं। I am feeling giddy. I am feeling giddy या हम बोल सकते हैं I am feeling dizzy. I am feeling dizzy. मुझे चक्कर आ रहे हैं। उसे बहुत तेज़ बुखार है। उसे बहुत तेज़ बुखार है। He has a high fever. He has a high fever. मुझे हल्का बुखार है। I have a mild fever. I have a mild fever. उसे पुराना सिर दर्द है, मतलब लंबे समय से चले आने वाला। He has a chronic headache. He has a chronic headache. मेरा जी मतला रहा है या मुझे मितली आ रही है या मुझे उल्टी आ रही है, तो इसको बोलेंगे हम इंग्लिश में I feel nauseated. I feel nauseated या बोल सकते हैं हम I am feeling nauseated. I am feeling nauseated या फिर I feel like vomiting. I feel like vomiting या बोल सकते हैं I feel like throwing up. I feel like throwing up. Next है, मुझे ज़ुकाम हो गया है। इसको बोलेंगे I have got a cold. I have got a cold. मेरी नाक जाम है या ज़ुकाम की वजह से नाक बंद है मेरी। My nose is stuffed up. My nose is stuffed up या I have got a stuffed up nose. I have got a stuffed up nose या फिर my nose is clogged up. My nose is clogged up या I have a stuffy nose. I have a stuffy nose. मेरी नाक जाम है या नाक बंद है। मेरी नाक बह रही है।
मेरी नाक बह रही है। My nose is runny. My nose is runny. या हम इसको इस तरह भी बोल सकते हैं, I have a runny nose. I have a runny nose. ज़ुकाम की वजह से मुझे छींकें भी आ रही हैं। I am sneezing too due to cold. I am sneezing too due to cold. मुझे बहुत बुरी तरह से ज़ुकाम हो गया है। I have got a streaming cold. I have got a streaming cold या फिर I have got a stinking cold. I have got a stinking cold मतलब बहुत ज़्यादा ज़ुकाम हो गया है। नेक्स्ट is उसका पेट ख़राब है, उसका पेट ख़राब है। इसको बोलेंगे he has an upset stomach. He has an upset stomach. मेरे पेट में गैस बन गई है। इसको बोलेंगे हम I have a bloated stomach. I have a bloated stomach. मेरे पेट में गैस बन गई है। बच्चे के पेट में मरोड़ हो रही है। मरोड़ होने का मतलब होता है कि दर्द बार बार उठ रहा है बहुत तेज़ और बार बार रुक जा रहा है, फिर उठ रहा है, फिर रुक जा रहा है। The baby has gripping pain in his stomach. The baby has gripping pain in his stomach. बच्चे के पेट में मरोड़ हो रही है। मेरी गर्दन अकड़ गई है या मेरी गर्दन जकड़ गई है। I have got a stiff neck. I have got a stiff neck. या हम बोल सकते हैं my neck is stiff. My neck is stiff. मेरी गर्दन अकड़ गई है, मतलब थोड़ा भी घुमाने पर बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। मेरे पूरे शरीर में दर्द है। मेरे पूरे शरीर में दर्द है। My entire body hurts. My entire body hurts या my entire body aches. My entire body aches. या हम बोल सकते हैं I am aching all over. I am aching all over या I have aches all over. I have aches all over. मेरे पूरे शरीर में दर्द है। नेक्स्ट है मेरे गले में दर्द है, मतलब खाने पीने या छूने से दर्द हो रहा है तो मेरे गले में दर्द है, इसको बोलेंगे I have sore throat. I have sore throat या हम बोल सकते हैं my throat hurts. My throat hurts. मेरे गले में दर्द है। नेक्स्ट है मेरे गले में खराश है। इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे I have dry throat. I have dry throat. Next है उसके मुंह में छाले हो गए हैं। उसके मुंह में छाले हो गए हैं। She has got ulcers in her mouth या she has mouth ulcers. She has mouth ulcers. Ulcer मतलब छाले। नेक्स्ट है मेरे पैर में मोच आ गई। मेरे पैर में मोच आ गई। I sprained my leg. I sprained my leg. मेरे पैर में मोच आ गई। नेक्स्ट है मेरी आंखों में जलन हो रही है। मेरी आंखों में जलन हो रही है, इसको बोलेंगे I have irritation in my eyes. I have irritation in my eyes. मेरी आंखों में जलन हो रही है।
मेरी आंखें लाल हैं और उनसे पानी आ रहा है। इसको हम बोलेंगे my eyes are red and watery. My eyes are red and watery या I have red and watery eyes. I have red and watery eyes. मेरी आंखें लाल हैं और उनसे पानी आ रहा है।